कब तक भागोगे उस इंसान के पीछे जिसको आपके भागने से या फिर आपके प्यार से, आपकी केयर से कोई मतलब नहीं, कोई आपकी फ़िक्र नहीं उस इंसान को, आपके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचता है या फिर आपकी बिल्कुल फ़िक्र नहीं करता, आपकी बिल्कुल कदर नहीं करता। कब तक उस इंसान के पीछे भागोगे? इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। एक ऐसा समय आना चाहिए कि वो इंसान खुद आपके पास आए, एक ऐसा समय आना चाहिए, आपको खुद को ऐसा बनाना चाहिए कि वो इंसान खुद आपसे हाथ जोड़े, भीख मांगे, लेकिन आप उस इंसान को लात मार के अपने लाइफ से निकाल दो। अगर आप चाहते हो ऐसा सिचुएशन आपकी Relationship में आए या फिर आपकी लाइफ में आए तो इस वीडियो को टिल एंड तक वॉच करना। आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश, आप देख रहे हैं Tips with Harish. चलिए शुरू करते हैं। इस अगर आपको मुझसे पर्सनली वन एंड वन कॉल पे बात करनी है, अगर वन एंड वन कॉल पे बात करना चाहते हैं, आपको Instagram के आईडी दिख रही, मेरा नंबर दिख रहा है, आप जाके मुझे मैसेज करें Instagram पे या फिर मेरे नंबर पे जाके Whatsap पे मैसेज करना है कि कॉल बुक करना है। आपको कॉलिंग का चार्ज लगेगा, मैंने डिस्क्रिप्शन में चार्ज को लिखा है, चार्ज पढ़ लेना, फिर आप कॉल बुक करा के मुझसे बात कर पाएंगे, ठीक है। तो मैं आप सभी को बता दूँ कि गाइस, एक समय ऐसा होता है Relationship में कि वो Relationship में स्टार्टिंग में वो इंसान ने हमें प्रपोज किया होता है, उस इंसान ने अपनी तरफ से अटेम्प्ट्स लगा के Relationship बनाया होता है, वो Relationship चलता है, फिर हम भी उस इंसान से प्यार करने लग जाते हैं, वो इंसान भी हमसे प्यार करता है, सारी सिचुएशन होती है, सारी चीज़ें होती है। लेकिन एक समय ऐसा आ जाता है कि वो इंसान की तरफ से थोड़ा हमें इग्नोर किया जाता है, थोड़ा सा मतलब अटेंशन कम मिलता है उस इंसान की तरफ से, आपके partner की तरफ से। फिर हमें ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा चुभती है, ये चीज़ काफ़ी लगती है और हम उस इंसान पे या फिर उस चीज़ पे रिएक्ट कर देते हैं कि यार तू मुझे इग्नोर क्यों कर रहा है, तू मुझे इग्नोर क्यों कर रही है, ठीक है, क्या हो गया, कोई दिक्कत है क्या, हम पूछ लेते हैं, फिर वो इंसान मना करता है, फिर भी उसका वही चल रहा है, इग्नोरेंस चल रहा है, या फिर वो इंसान भाव नहीं दे रहा हमें, रिस्पेक्ट नहीं कर रहा है हमारी, हमें का एब्यूजिंग कर रहा है, या फिर इंसान छोड़ने की बातें कर रहा है, अब मुझे तेरे साथ Relationship में नहीं रहना, मेरे को फीलिंग नहीं है, या फिर मुझे कोई और मिल गया, या फिर उसकी हरकतें ऐसी है जिसमें उसको सच्ची में कोई और मिल चुका है, ऐसा कोई रिएक्शन दिखा रहा है और आपके, आपके साथ बात कम कर रहा है, या फिर पहले जैसी फीलिंग्स नहीं रही है, ठीक है, सारी चीज़ें हो रही है, आपको अब्यूजिंग किया जा रहा है, आपसे बातें नहीं करना चाहता, पूरी तरीके से इरिटेट हो जाता है। आप नॉर्मली मैसेज भी करो, प्यार से भी बात करना चाहते हो, लेकिन सामने वाला इंसान सिर्फ इरिटेट हो रहा है आपके मैसेज और कॉल से। तो इस सिचुएशन में सबसे पहले एक डिसीजन हमें लेना होता है कि पहले इस इंसान को समझाना है, इसके साथ रहना है, कॉम्प्रोमाइज़ करके रहना है, या फिर सेल्फ रिस्पेक्ट को प्रायोरिटी देके आगे बढ़ना है। ये डिसीजन लेना पड़ेगा। लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं, अब मुझे आगे बढ़ना है, इस इंसान को लात मार दूंगा, फिर उसको बोल देते हैं कि अब तो तेर, आ, तेरी कोई जगह नहीं मेरी लाइफ में, मैं हमेशा के लिए जा रही हूँ, हमेशा के लिए जा रहा हूँ। उसके बाद एक दो घंटे के बाद खुद ही उसको मैसेज करता है, I am sorry, मैंने गुस्से में बोल दिया। इसमें और ज़्यादा वैल्यू डाउन होती है उसकी नज़रों में। हमेशा मैं बोलता रहता हूँ कि अपने जो, अपने जो इमोशन से, अपना जो गुस्सा है उस पर कंट्रोल करो। आपका ये जो दिमाग है इसको थोड़ा शांत रखो। क्यों? क्योंकि ऐसी सिचुएशन में हम जो डिसीजन लेते हैं काफ़ी हड़बड़ाहट, मतलब काफ़ी ज़्यादा जल्दबाजी में लेते हैं, और जिसकी वजह से हम सामने वाले को कुछ भी बोल देते हैं, ठीक है, जिसमें सामने वाले को फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन वो चीज़ बोलने के बाद हम तुरंत उसी चीज़ पर रिएक्ट कर देते हैं। सामने वाला इस चीज़ का फ़ायदा उठा लेता है, इस चीज़ को पकड़ लेता है, फिर हमें उसी चीज़ को पकड़ के वो उसी चीज़ पर लगा रहता है, आ चल ठीक है ना, जा मेरी लाइफ से। फिर हमारे नहीं ना ऐसा मत करना, I am sorry, उसने दो दिन इग्नोर कर दिया, आपने बोला मैं जा रहा हूँ, उसने दो दिन इग्नोर कर दिया, आपको जलन हो गया, अरे भाई सच्ची में तो छोड़ कर नहीं चला जाएगा, ऐसा नहीं होता। मुझे अक्सर लोगों का कमेंट होता है कि सर मतलब उस इंसान को मैंने इग्नोर किया, उसको तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है, मैंने तीन दिन इग्नोर किया, उसको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। अरे वो तीन या दो दिन में फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसको पता है ये मेरे बिना दस से बारह दिन रहेगी, उसके बाद ये मेरे पास ही आने वाली है, ये मेरे पास ही आने वाला है, इसलिए वो रिएक्शन नहीं देगा, वो आराम से अपने दस बारह दिन निकाल लेगा, क्योंकि आप ही खुद सामने से उसको रीच कर लेते हो, सामने से आप खुद ही उसको मैसेज कर देते हो, ये चीज़ उसको पता है। इसीलिए वो इंसान ने आपको इतना हद तक ग्रांटेड लिया है कि आपको इस सिचुएशन में थोड़ा सा और ज़्यादा इग्नोरेंस का खेल खेलना पड़ेगा अगर आप चाहते हो। लेकिन मेरे हिसाब से कब तक उस इंसान के पीछे भागेंगे, कितनी देर तक उस इंसान को समझाएंगे, कितनी देर तक उस इंसान को आ, उससे रीच करने की कोशिश करोगे या फिर नो कॉन्टैक्ट फॉलो करेंगे, एक महीना दो महीना, फिर वो आएगा, फिर Relationship बनेगा, फिर थोड़े दिन अच्छे रहेगा, फिर वो छोड़ के जाएगा, फिर नो कॉन्टैक्ट रूल फॉलो करो, फिर आएगा, ऐसे कितने दिन तक चलेगा? सामने वाला इंसान आपका टाइम वेस्ट कर रहा है, क्लियरली मैं आपको बता दूँ, इन सारी चीज़ों में आपका टाइम वेस्ट हो रहा है। अगर एक बार करने के बाद अगर सामने वाला नहीं समझ रहा है, सामने वाला फिर से वैसे ही हरकतें कर रहा है, तो मेरे हिसाब से आपको अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को प्रायोरिटी देना पड़ेगा, उसकी इज्जत रखते हुए आपको लाइफ में आगे बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि सेल्फ रिस्पेक्ट नाम की भी कोई चीज़ होती है। अगर वो इंसान बार बार आपको यूज़ कर रहा है, बार बार आपके पास आ रहा है, फिर जा रहा है, आ रहा है, जा रहा है, इसकी इसमें देखो एक चीज़ है ना, लोग मुझे अक्सर बोलते हैं कि सर वो इंसान आता है जाता है, वो ऐसा करता है, उसकी इतनी बड़ी गलती है, लेकिन वो नहीं मानता। देखो एक चीज़ मैं बताता हूँ, सामने वाला जो इंसान वो एक बार आया, ठीक है, उसके साथ Relationship में आप अच्छे से चला, फिर उसने अपना नेचर दिखा दिया, देख मेरा ऐसा कैरेक्टर है या फिर मैं ऐसा नेचर है, गालियाँ दे दिया, छोड़ के चला गया, ठीक है, चला गया। उसके बाद फिर वो आया, तो जब वो दूसरी बार आता है और उसके बाद दूसरी बार आपको वही चीज़ें करता है, तो दूसरी बार उस इंसान की गलती नहीं है। पहले बार से पहली बार चलो मानता हूँ उसकी गलती थी, आपको नहीं पता था उसका नेचर, लेकिन सेकंड टाइम भी ऐसा होता है तो उसमें उसकी गलती नहीं, गलती आपकी, क्योंकि आपने उसको सेकंड टाइम मौका दिया, सब कुछ पता होते हुए कि इसका नेचर ऐसा ये गालियाँ देता है, ऐसा करता है, तो भी आपने उसको मौका दिया, ये सबसे बड़ी गलती है। तो कब तक उस इंसान के पीछे भागेंगे? खुद को इतना परफेक्ट बना लो, खुद की जो एटीट्यूड है उसको इतना परफेक्ट बना लो। अगर जबान से कोई चीज़ निकल रही है उसको बोल रहे हो चीज़ होनी ही चाहिए, उसको बोल रहे हो कि मैं तेरे साथ नहीं रहूंगी या फिर तेरे से बात नहीं करूंगी, तो नहीं करनी जब तक वो हाथ ना जोड़े। और जिस दिन ये एटीट्यूड रहेगा तो हाथ जोड़ने ही पड़ेंगे उसको, भीख मांगनी ही पड़ेगी आपके पास, वो खुद आपके पास भीख मांगेगा, हाथ जोड़ेगा, I am sorry मुझे माफ़ कर दे। ये चीज़ कब होगी? जब सामने वाले को हम शो करेंगे कि हाँ देख ये चीज़ है, इसकी वजह से आ, वो इंसान आपकी वैल्यू उसकी नज़रों में बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि आप उसको एक बार दिखा दोगे ना कि मैंने बोल देना मैं वही चीज़ करके दिखाऊंगी, बोलना नहीं पड़ता है, चीज़ करके दिखानी पड़ती है। हम लोग बोलते थे मैं तेरे से बात नहीं करूँगी, एक दिन दो दिन तीन दिन दस दिन खुद हम जाते मैसेज करते हैं। एक बार बोल दिया कि अगर ऐसा है तो ऐसे एवरीथिंग करे या फिर तो ऐसे करा, ठीक है मैं जा रही हूँ तेरी लाइफ से, मैं हमेशा के लिए तेरी लाइफ से जा रही हूँ, ये बोल के लाइफ में आगे बढ़ जाओ। वो कम से कम दस दिन बारह दिन पंद्रह दिन बीस दिन ऐसे दिन गिनना नहीं होता। क्यों? क्योंकि आपने अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को प्रायोरिटी दी। कब तक उसके पीछे भागोगे? जिस दिन उसको ये चीज़ रियलाइज़ करा दोगे ना कि देख तूने अगर मेरे को गाली दी ना तो मैं तेरे को छोड़ के भी जा सकता हूँ या फिर छोड़ के भी जा सकता हूँ, उसको ये चीज़ रियलाइज़ होनी चाहिए कि यार इंसान को गलत नहीं बोल सकता, अगर गलत बोला तो ये छोड़ के जा सकता है। तो एक बार गाली दी उस टाइम माफ़ी मांग लेगा, लेकिन सेकंड टाइम गाली देने से पहले या कुछ गलत बोलने से पहले दस बार सोचेगा। क्यों? क्योंकि आपने उसको सबक सिखाया। जब तक उस इंसान को सबक नहीं सिखाओगे तब तक उसको रियलाइज़ होगा। फिर वो थोड़े दिन के बाद फिर आएगा सॉरी, फिर आपने माफ़ कर दिया, फिर थोड़े दिन ऐसा होगा, फिर वो गालियाँ देगा। धीरे धीरे करके वो गालियाँ देने का या फिर अब्यूजिंग करने का या फिर एटीट्यूड दिखाने का जो स्तर होता है यहाँ पे होता है ना, वो यहाँ आ जाता है। क्यों? क्योंकि हम उसके पास अवेलेबल हो जाते हैं, चलो ठीक है कॉम्प्रोमाइज़ करके रह लेते। अरे अकेला भारत के अंदर ऐसा नहीं कि अकेला वही लड़का हैंडसम है, वही लड़की ब्यूटीफुल है, उसके अलावा कोई मिल ही नहीं सकता आपको, ऐसा कुछ नहीं है। ये आपकी मेंटेलिटी है कि यार वो बहुत अच्छा था पहले। अरे पहले तो सब अच्छे होते लेकिन बाद में लोग अपना असली चेहरा दिखाते, तो लोगों का जो असली चेहरा उस पर जाओ कि हाँ उसका असली चेहरा ये है, ठीक है। तो पहले तो सब प्यार करते, सब करते वो चीज़। इसीलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ, खुद के अंदर ऐसा एटीट्यूड होना चाहिए कि अगर उसने एक बार कुछ बोल दिया और आप उसने गलती कर दी तो उसको कम से कम ऐसा सबक सिखाओ कि दोबारा वो गलती उससे ना हो। अगर उसके बाद भी उसने दोबारा वो गलती की तो उसको हमेशा के लिए छोड़ दो। क्यों? क्योंकि उसको तब रियलाइज़ होगा कि आपके साथ नहीं लेकिन आगे किसी के साथ ऐसा नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उसको रियलाइज़ होगा, नहीं तो फिर आपके जैसे बहुत से लोगों की लाइफ ख़राब करेगा वो। ऐसा आएगा, लोगों की यूज़ करेगा और छोड़ेगा या फिर छोड़ेगी। इसीलिए मैं आपको बताता हूँ कि अगर किसी ने गलत किया तो उसको समझाओ मत कि तो ये गलत कर रही है, तो ये गलत कर रहा है, तो ऐसा कर रहा है, तो वो कर रहा है। नहीं, किसी को समझाने का मतलब नहीं। जितना समझाओगे उतना अपनी वैल्यू को डाउन करोगे उसकी नज़रों में। इसीलिए उसको समझाना छोड़ दो और अपनी लाइफ में आगे बढ़ दो। उससे बात करना, उसको नो कॉन्टैक्ट कर दो, ब्लॉक कर दो, हर जगह से उसका नंबर डिलीट कर दो, कॉल कर रहा है दस नंबर से उठा के कट कर दो। उसको रियलाइज़ होना चाहिए, जब तक उसको ऐसा करना है तब तक उसको रियलाइज हो कि हाँ मैंने गलती की थी, मैंने उस इंसान को काफ़ी ज़्यादा ही बोल दिया। अगर उसने एक गाली भी दी ना, उसको इतना बड़ा सबक सिखाओ कि वो एक गाली भी उसके लिए लगे यार यार मैंने बहुत बड़ी गलती की, उसको गिल्ट फील हो अंदर से, उसको फील हो कि मैंने बहुत बड़ी गलती की। उसको गलती फील होने से पहले हम उसके पास चले जाते, हाँ चल ठीक है ना, तूने गाली दी, चल ठीक है कोई बात नहीं, हम ही सामने से कॉम्प्रोमाइज़ कर देते, चलो ठीक है ना, फिर से रिलेशनशिप बना लेते। ये चीज़ से आपकी वैल्यू डाउन होती है, वो इंसान आपको ग्रांटेड लेता, फिर अगली बार और डबल ज़्यादा गाली देगा, और ज़्यादा आपको यूज़ करेगा, फिर और ज़्यादा आपको छोड़ने की धमकियाँ देगा, या फिर आप, आपके साथ मतलब का रिलेशनशिप रखेगा। ये चीज़ें ऐसे लोगों को एक ऐसा सबक सिखाओ कि हमेशा के लिए उनको याद रहो। कब तक उसके उनके पीछे भागते रहेंगे, कब तक उनको समझाते रहेंगे। भागना छोड़ दो, खुद को परफेक्ट बना लो, इतना परफेक्ट बना लो कि देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ परफेक्ट बनाने का मतलब लोग ये समझते हैं कि सर आप बोलते हो एक दिन में पैसा थोड़ी आता है, एक दिन में सक्सेस थोड़ी मिल जाता है, ऐसा नहीं होता। मैंने ये नहीं बोला कि सक्सेस एक दिन में मिल जाएगी। खुद के एटीट्यूड को पॉजिटिव बना, अपने कपड़े ना फटे हुए कपड़े पहन रहे हो चलेगा, लेकिन एटीट्यूड आपका पॉजिटिव होना चाहिए। जहाँ पे गलत नहीं वहाँ पे झुकेंगे नहीं, जहाँ पे जरूरत नहीं वहाँ पे माफ़ी मांगेंगे नहीं, बिना जरूरत के माफ़ी मांग रहे हो वहाँ पे, जहाँ पे जरूरत है हमसे गलती वहाँ पे माफ़ी मांगो ना, बिना जरूरत के अरे माफ़ कर दिया यार, ऐसा ऐसी चीज़ें मत करो यार। फिर उसमें आपके पास अच्छे कपड़े भी होंगे तो भी आपको भिखारी कहा जाएगा, लेकिन पॉजिटिव एटीट्यूड वाले इंसान के पास कपड़े फटे होंगे लेकिन उसका एटीट्यूड पॉजिटिव। अरे कितना घमंडी, लोग उसको घमंडी बोलते हैं लेकिन उसको पॉजिटिव एटीट्यूड बोलते हैं कि यार बंदे के अंदर एटीट्यूड है पॉजिटिव वाला, ठीक है। तो अगर मान लो किसी बंदी ने मेरे को, मैंने उसको हर्ट किया और बंदी ने अगर मेरे को दिखा कि अच्छा देख तेरी ये औकात है, मेरे को दिखा तेरी ये औकात है, वो अपने हमेशा के लिए मेरी लाइफ से चलेगी, मुझे अपने आप रियलाइज़ हो जाएगा, गलती फील हो जाएगी कि हाँ यार मैंने गलत किया। तो ये चीज़ इंसान के अंदर भी दिल होता है, वो भी इंसान उसके अंदर भी होता है, फीलिंग सबके अंदर होती है, लेकिन निकाल निकलने के लिए या फिर शो होने के लिए टाइम लगता है। जब उसको रियलाइज़ होगा उस हो जाएगा, लेकिन उसका वेट नहीं करना है। उसने गलती की लाइफ में आगे बढ़ो, उसके पीछे भागना छोड़ दो। वो आएगा आपके पीछे, उसको लात मारो, उसको ठुकराना, उसको स, स, मतलब मौका ही नहीं देना है। उसको रियलाइज हो पूरे, हाँ यार मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी। वो पूरी तरीके से उसको वो जो एक चीज़ रहेगी उसको पूरी तरीके से सुधारने की कोशिश करे ताकि वो अपने लाइफ में सुधरे, अपनी लाइफ में कुछ अगली बार ऐसी आपके साथ नहीं, लेकिन उसको ये चीज़ तो रियलाइज होगी मैंने एक इंसान को खो दिया, अच्छे इंसान को, लेकिन अगली बार मैं ऐसी गलती नहीं करूँगा ताकि मैं किसी और को हर्ट करूँ। ऐसा सबक सिखाना पड़ता है। उनके पास जाओ के हाथ जोड़ के उनके पीछे भाग के कोई मतलब नहीं, उनके पीछे कब तक भागेंगे। खुद को परफेक्ट बनाना स्टार्ट करो। पैसे नहीं चाहिए लेकिन खुद का एटीट्यूड पॉजिटिव होना चाहिए, लाइफ में आगे बढ़ना स्टार्ट करो। ऐसे लोगों को लात मारे, भले कितना भी ब्यूटीफुल थी, कितना भी हैंडसम था, कितने भी पैसे वाले थे, कितना भी पैसे वाले था, कोई मतलब नहीं। लात मारो, अपने लाइफ में आगे बढ़ो, अपना एटीट्यूड पॉजिटिव होना चाहिए, लोग खुद आपके दीवाने हो जाएंगे। I hope कि आप मेरे पॉइंट्स को समझ गए होंगे। अगर समझ गए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। मुझसे पर्सनली कॉल पे बात करनी, Instagram की आईडी दिख रही है, मेरा नंबर दिख रहा है, आप जाकर मुझे मैसेज कर सकते हैं Instagram पे या फिर WhatsApp पे। Thank you so much for watching this video. Take care, bye bye.